नमस्कार, मैं दीपांजन मुखर्जी हेशल फाउंडेशन से हूँ और ये हमारा शक्ति उत्सव है। ये हमारा सेकेंड ईयर है जब हम बंगाली स्टाइल में दुर्गा पूजा कर रहे हैं और हमारा पूजा थोड़ा स्पेशल है क्योंकि हम इसको बुलाते हैं पूजा विद पर्पस। यहाँ देवी जी की पूजा तो होती है। ये मूर्ति काफ़ी स्पेशल है, कलकत्ता से आई हुई है ये मूर्ति। वहाँ की एक महिला आर्टिस्ट है श्रीमती चाइना पाल, उन्होंने ही बनाया है। तो ये मूर्ति बहुत खास है क्योंकि 300-400 पहले जो साल पहले जब हमारे देश में दुर्गा पूजा पहली बार इतने बड़े लेवल पे चालू हुई, बंगाल में जब चालू हुई दुर्गा पूजा, तब एग्जैक्टली यही डिज़ाइन की मूर्तियाँ बनती थी। हम उसे सोने की दुर्गा बुलाते थे। उस ज़माने में तो रियल सोने से बनती थी, पर अभी भावनाओं में हमारा सोना अनमोल है। तो सोने की दुर्गा का दर्शन हम चाहते हैं कि सब करें और हमारे पर्पस के साथ जुड़े, क्योंकि वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि पूजा तो पूजा की जगह बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पूजा के साथ अगर दो लोगों का भला भी हो जाए तो इससे अच्छा फेस्टिवल नहीं हो सकता।
क्या इसमें सोने का पानी चढ़ा हुआ है, कितना क्या दक्षिणा?
हाँ, कारीगरी जब होती है, आजकल तो रियल सोना चढ़ना संभव नहीं होता, पर सोने के पानी से काम होता है, वर्क से काम होता है। तो आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सोना तो छुपा हुआ है, बाकी असली सोना तो दिल में है। आइडिया ये है कि भोपाल एक ऐसा शहर है जहाँ इतने सारे कल्चर्स एक साथ रहते हैं और हमारे यहाँ इतनी सारी शेयरिंग होती है कल्चर्स की। तो हम चाहते थे कि एक हमारा जो दुर्गा बाड़ी है, हम इस घर को दुर्गा बाड़ी कहते हैं, तो दुर्गा बाड़ी का कॉन्सेप्ट ये है कि हम बंगाल की एक झलक लोगों को देखें और सिर्फ पूजा के तौर पे नहीं, वहाँ की जो आर्ट है, वहाँ के जो शिल्प कलाएँ हैं, उसकी झलक भी लोगों को दिखे। तो हमने चाहा कि इस बार देवी जी को हम कलकत्ते से सीधा यहाँ बुलाते हैं और वो यहीं आके दर्शन दे, ताकि जो कलकत्ता नहीं जा पाते हैं वो यहीं कलकत्ते का आनंद ले पाए। वो दक्षिणा जो है, हमारे में कहते हैं कि जो देता है फिर वो दक्षिणा का मोल नहीं रखता, उसका हिसाब नहीं रखा जाता, हिसाब तो मन में होता है। सो श्रद्धा का मुझे लगता है कोई अमाउंट वैसा तो होता नहीं है। सो जो जैसा सोचना चाहे वैसा। देवी जी 1 रुपए में भी खुश होती है, करोड़ों जिनके पास है उन पे भी वो मेहरबान है।
आपने यहाँ डोनेशन बॉक्स लगाया हुआ है।
जी, हमारा क्योंकि हमने बोला कि ये पूजा विद पर्पस है, हमारा डोनेशन बॉक्स थोड़ा डिफरेंट सा है। हमारे यहाँ देवी जी को जो चढ़ावा लाते हैं तो हमारे यहाँ हम बोलते हैं फूल माला नारियल ये सब तो सब जगह चढ़ती है। यहाँ हम चढ़ावे में देवी जी को अनाज लाते हैं अन्नदान के लिए। हम देवी जी के लिए स्टेशनरी चढ़ाते हैं ताकि वो बच्चों की पढ़ाई के लिए जाए। कुछ स्लम स्कूल्स के साथ हम काम करते हैं, बच्चों की पढ़ाई में वो स्टेशनरी जाता है। और सबसे बड़ा दान जो होता है आरोग्य दान का, कि शक्ति जो सच में महिलाओं में बसती है उन महिलाओं के लिए सैनिटरी नैपकिन्स हम कलेक्ट करते हैं आरोग्य दान के हिसाब से। और हमें बड़ी खुशी है कि पिछले 3 महीनों से हमने ये ड्राइव चालू किया है सैनिटरी नैपकिन्स कलेक्ट करने का। और हम लोग अभी बोल रहे हैं कि हमारा एक लौता ऐसा मंदिर है जहाँ पे सैनिटरी नैपकिन्स चढ़ावे की तरह चढ़ाई जाती है। और अगर इस तरह हम शक्ति की पूजा कर सकते हैं तो भला क्यों नहीं। जो शक्ति हमारे आजू बाजू रहती है उनका सम्मान बढ़े तो मुझे लगता है देवी जी भी खुश होंगी। ये मूर्ति काफ़ी टाइम लगती है। अगर आप देखिए इसकी जो फिनिशिंग होती है एकदम स्मूथ फिनिश आती है इसकी। ये देवी जी हमारी ऑर्डर होती है पहला वैशाख जो होता है बंगाली साल का पहला दिन बैसाख के टाइम पे, जिस दिन बैसाखी भी होती है, उसी पहले दिन में अप्रैल में 15th of April उस दिन इसका ऑर्डर होता है। उस दिन पहला बांस ठुकता है इनको, जिसको हम काठामो बोलते हैं, और तब से वो चालू होती है, तब जाके अक्टूबर में आ पाती है। तो काफ़ी लंबा प्रोसीजर होता है 5 से 6 महीनों का। आप अगर मूर्ति में गौर करें, ये एकदम ट्रेडिशनल बांग्ला स्टाइल में बनी हुई है। ये सबसे पहले तो इनकी जो आंखें हैं जो सबका मन मोह लेती है, ये आंखें जो है उनका फेस जो है इसके डिज़ाइन को हम बांग्ला मुख बोलते हैं, जो ट्रेडिशनल बंगाल का चेहरा होता था। और आप अगर देखिए ऊपर में हैंड पेंटेड पेंटिंग्स है, चालचित्र जिसको बोलते हैं, उसमें स्वर्ग के बाकी देवी देवताओं का भी हमें झलक दिख जाता है। कि आप अगर डिटेल्स में देखें तो उन पेंटिंग्स में, हैंड पेंटिंग्स में राम दरबार भी है, ब्रह्मा विष्णु महेश भी है, इधर कृष्ण जी की रासलीला भी चल रही है और देवी असुर का दलन भी कर रही है। तो ये पूरा जो सेटअप है कि एक ही चाला में पूरा परिवार देवी जी का, ये बहुत ही ट्रेडिशनल स्टाइल है बंगाल का। और अगर आप सिंह को देखें तो वो भी थोड़ा सा डिफरेंट है, आपको दिखेगा। जो लायन है उसके जैसा नहीं दिखता, पर जैसे चंडी में डिस्क्रिप्शन है सिंह का, क्योंकि जो देवी का वाहन है उसका शब्द का अर्थ है सिंह, जो एक मिथिकल क्रीचर है और वो काफ़ी मिलता जुलता है हमारे साउथ ईस्ट एशियन ड्रैगन के साथ। तो उसका डिस्क्रिप्शन भी वैसा है कि उससे आग निकलती है, सो उसी को दर्शाया गया है यहाँ पे। और साथ में हमारे पंडाल, हमारा जो मंडप है वो वहाँ मंडप की एक स्पेशलिटी है, इस बार हम एक ही झांकी में 51 देवियों का दर्शन कर सकते हैं। और वो ऐसे है कि एक तो वो खुद है और बाकी 50 बाहर लगे हमारे पेंटिंग्स है, 50 देवियों की पेंटिंग्स है जो बंगाल से बन के आई हुई हैं, हाथों से लोगों ने बनाया है, वो भी मई के महीने से लोग बना रहे हैं। सो हैंड पेंटिंग्स, हैंड पेंटेड वो पेंटिंग्स है डच बंगाल स्टाइल में जो बाहर लगी हुई है। तो आप एक ही झांकी में आओ, 51 देवियों का आशीर्वाद पा लो।